नमस्ते आज मैं आपको कच्छे आम की लॉंजी बनाना सिखाऊंगी यूपी स्टाइल में यह खट्टी मिठी चेटनी होती है इसमें यूपी में इसको गुड़मा भी कहते हैं तो आप जो भी कहते हों मैं आपको स्वाधिष्ट रेसिपी बताती हूं और अगर आपको यह पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइफ कीजिए इस रेस्पी को शेयर कीजिए और मेरे चैनल समाइल इद पूनन को सब्सक्राइब कीजिए आईए रेस्पी शुरू करते हैं किसे मैंने मेरे पास दो बड़ी आम थे तो आम आम को छील लेते हैं इसमें इसमें और मैं पोड़े डालूँगी आज इसमें इसको पहले हम आम चील लिए इसके छोटे चोटे ऐसे टुकडे कर लेते हैं चैसे ही कर लीजे कोई इसमें कोई बहुत hard and fast rule नहीं है आप कैसे भी कर लीजे इसमें गुतली पक्की हुई है तो इसको हम ऐसे ही उस कर लेंगे इसमें हम चोटे-चोटे टुकडे कर लेते हैं यहार अज पलें आपनी मम्मी से बनानी सीखी है और मेरे मम्मी आज यसमें मेरी हल्प ली कर दिए हैं उनको बहुत अच्छा लगता है और हमारे कर ने इस चैक्ति को सबर बहुत शॉख से ठाते हैं यह मैंने काट लिया आम, इसमें हम, इसको मैं सरसों के तेल में बनाऊंगी, और सरसों के तेल में सा स्वाव बहुत अच्छा लगता है, यह मैंने आम काट लिया, यह मैंने पानी में काटा है, इसको जिसे की आम जो है, आम को पानी में काट लेने से थीक रहता है, और पहले दो लिया था मैंने, इसको मैंने आनुपादी में ताक लिया है, इसमें जो तड़का लगेगा, वो मैं आपको दिखा देती हूं, तड़के में सौंस, जीरा, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी से मेथी दाना, और थोड़ी सी कलॉंजी या मंगरेल जिसको कहते हैं, ये पा करेंगे, मीछा बाद में जलेगा, जब थोड़ा सा फट जाएगा, तो मंगी ने देखे, हेल्पी करागी ये रड़ी ये जरम होने के लिए, मैं आप छॉंकते चा रही हूं, इसमें सबसे पहले हमें मसाले डाल देंगे, सौं, जीरा, मंगरेल, कलॉंजी, अजवाइन और मीद, आज खिंबा कर दिया है, क्योंकि जब चॉंक डाल के है, तो हम आज को हमेशा खिंबा कर देंगे, क्योंकि मसाले में, तो में अपना नच्रो लॉयल जो है, वो दिक्कत पाऊंगे, सारी रड़ी जीर को इसमें दिक्कत देंगे, और प्रोपोर्शन आपका फॉंक ज मसाला हमारा होगया हमारा यह लाता है हमारा हमारा बस जडा हो जाए gods ingριुद के बार नियुक के द 얼ष ले डालाविर और appire, अल्विर लात जाल के लॉख सटे कि हमारा बलका जड़े लिए और यह मैंने इसके आम लाइगे बस तोड़ा सा हम इसे पानी डालेंगे कि भी हमने इसे तोड़ा सा जलने तक पकाना है इसमें हम नमक जाल देंगे स्वाप के आम साथ नमक जालेंगे जैसे सब्जी में डलता है इसे पिल्कुल उसी तरह से नमक जालेगा और जैसे सब्जी में रसा लगता है एसे मैंने देखे इतना इसमें डाल दिया है इसको हम थोणा सा गल जाए इतना तक पकाएंगे अब ये गल जाता है फिर मैं आपको दिखाती हूँ आज देज कर सकने है तो कि गल नहीं है इसको पकाने ही अपना पाई अब ये 10 मिनिट में मुश्कित से 5-7 मिनिट में गल जाएगा यह देखिए हमने इसको पकने के लिए रख दिया था आप देखिए ये ना गल गे रहा है अदि खाती हूँ आपको ये अब गल गया है अब इसमें हम मीठा डाल देंगे जैसा मीठा बसंद हो घर में सबको जैसे कुछ लोग कम खाते हैं कुछ लोग जादा खाते हैं तो जैसा जिसके टेस्ट है मीठा भी अकॉर्डिंगल ही डाल देंगे इतना मीठा इसमें डलेगा कैसे आम काफ़ी कहटा ही और मीठा इतना डालके बस इसको हमने गलाना है यह देखिए यह दो मुनिट प्रम रहा है अगर आपको व्यात भी आपको अवए आपको जने है तो आप इसको चीनी यह देखिए इसमें जैसे हमने इसमें गूर डाला गूर अपना इसमें पिगलने लगा और यह थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा दो मिनट बस हम इसमें बबल्स आ रहे हैं देखिए यह बिल्कुल गूर इसमें बिल्कुल पिखलने वाला है और बस मीठा डालने के बाद ज्यादा टाइम नहीं लगता है गलने में ही जो टाइम लगेगा इसमें दस मिनट जो करीब लगा दस मिन बी गल गली थी उसके बाद हम बस इसको निटा डालके 2 मिट बखा देना है जसे यह देखें, तोकि नमाक लाल में सब डला ही हुआ है, यह देखें बुर इसमें, यह थोड़ा गाढ़ा भी हो जाए रहा अब ही, और यह देखें, इसका देखें बुरों की वज़ा से, इसका रंग भी थोड़ा गहरा हो गया है, बुरा, पहले पीला-पीला हल्दी की इसका रंग थोड़ा ऐसा हो गया है, मैं भी आपको कटोरी में भी निकाल के लिखाती हूँ, बस, हमने इतना बस करना है, ज़रा सौर काढ़ा हो जाएगा, भी ठंडा होगा तो, और इसको हम फ्रीज में रखेंगे, फ्रीज में रखेंगे, इसको हम आराम से 10-15 दिन खास इसको बहुत अच्छा लगता है, खट्टी मीठी चट्नी आम की बहुत अच्छी लगती है, खाने का टेस्ट इंहांसर आईगे, एक तरा से, यह बन गया है, हम गैस को आफ करते है, बस, कितने में ही हम इसको उतार लेंगे, मैं आपको इसमें इसको निकाल के लिखाते हू मैंने इसमें देखें, यह ना घूर सब्सक्राइब, मैंने इसमें देखें एक लिख नहीं थी तो यह भी बहुत अच्छी लगती है, मैं आपको ऊसेमें पालक सबवरी निकाल रह20 कि लिखाते हम परना बशाने हैं, इसमें खरीड न लिखक लिखकी देखी है HELई यह इस्ती ये आम की चट्टी बनी है और ममी ने मेरी इस में मुझे सिखाया है ये ममी बहुत खुश होती है जब ऐसी कोई चीज जालती हो कि ये बहुत पुरानी ट्रडीशनल रेसिपी है आम की चट्टी है हमारे सब बड़े अंदादी नानी से बनाया करती थी और बनता ही है और आप भी इसको बनाइए आपको बहुत अच्छा लगेगा आसान सी रेसिपी है और बनाइए खाईए और मेरे चैनल स्माइल इत्पूनम को सब्सक्राइब जरूर कीजिए नमस्कार